नमस्कार, जनता के लिए जनता की आवाज Janta samachar में आपका स्वागत है। आइए चलते हैं खबर की ओर।
उज्जैन में चाइनीज मांझे से छात्रा की मौत के बाद पुलिस और नगर निगम की टीम ने रविवार को चाइना डोर बेचने वाले दुकानदार अब्दुल वहाब के घर का अतिक्रमण तोड़ा। चुलबुल पतंग सेंटर के नाम से थोक व खेरची में पतंग बेचने वाले वहाब के बाद उन लोगों के अतिक्रमण और घरों के अवैध हिस्से तोड़े जाएंगे, जहां से पुलिस ने बीते दिनों चाइना डोर जब्त की थी। इसके बाद पुलिस ने शास्त्री नगर के एक व्यापारी के मकान का अवैध हिस्सा भी तोड़ा। CSP पल्लवी शुक्ला ने बताया कि जहां से भी चाइनीज मांझा जब्त हुआ था, सभी के खिलाफ कार्रवाई होगी। ASP रवींद्र वर्मा ने बताया कि चाइनीज मांझा बेचने वालों पर NSA के तहत कार्रवाई की जाएगी। बता दें कि चाइनीज मांझे से शनिवार को महिदपुर के नारायणा ग्राम निवासी छात्रा नेहा आंजना का गला कट गया था और थोड़ी ही देर में तड़प तड़प कर उसकी मौत हो गई थी। इसके बाद मुख्यमंत्री ने भी कार्रवाई के लिए कहा था। तब उज्जैन पुलिस और प्रशासन की टीम ने मिलकर तोपखाना के उन व्यापारियों की लिस्ट तैयार की जहां से चाइना डोर जब्त हुई थी। इसके बाद सबसे पहले रविवार दोपहर में महाकाल पुलिस चुलबुल पतंग सेंटर के संचालक अब्दुल वहाब के घर पहुंची। यहां नगर निगम की टीम ने उसके मकान का अवैध हिस्सा तोड़ दिया और वहां के व्यापारियों में उज्जैन के थोक व्यापारी का नाम भी बताया। हालांकि पुलिस ने थोक व्यापारी के यहां जांच के बाद कार्रवाई की बात कही है।
पहुंचाते रहे खबरें हम आपको, इसलिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन की बटन को दबाना ना भूलें।
आप देख रहे हैं जनता के लिए जनता की आवाज, Janta samachar. अन्य खबरों के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब करें।